देश दुनिया के इतिहास में 15 नॉवंबर का दिन कई घटनाओं का गवाह बना आज के दिन परसिद्ध संत करपालू महराज के निधन समेथ कई वड़ी घटनाए घटें हम आपको अपने चैनल के माध्यम से इन घटनाओं की एहमियस से रूबरू कराएंगे 1830 में आज ही के दिन भारत के समाज सुधारक राजा राम मोहन राय इंग्लेंड के लिए रवाना हुए थे भारत की प्रतम महिला वैरिष्टर कार्नेलिया सोरा वजी का जन्म आज ही के दिन 1866 में हुआ था भारत के परसीद सुधा संग्राम सेनानी और आधिवासी नेता विरसा मुंडा का जन्म आज ही के दिन 1875 में हुआ था असोग चक्र से सम्मानित भारती बायु सेना के सहीत गरून कमांडो जयोती प्रकास निराला का जन्म आज ही के दिन 1986 में हुआ था आज ही के दिन 1920 में जिनेवा में लीग आफ नेशन्स की पहली बैठत आयोजित की गई थी। 1936 में आज ही के दिन नाजी जर्मनी और जापान के बीच कोमिंटरन बिरोधी संधी पर हस्ताक्षर किये गए थी। भारत के परसिद्ध हिंदी साहित कार जैसंकर परसाज का निधन आज ही के दिन 1937 में हुआ था। आज ही के दिन महात्मा गांधी की जान लेने के दोसी नातू राम गोट से और नारायन दत्रात्रे आस्टे को फासी दी गई थी। आज ही के दिन 1955 में पोलेंड और यूगोसलाविया के बीच ब्यापार समझोते पर हस्ताक्षर किये गए थी। भारत में बिधायक निर्वाचित होने वाले पहले कमनिष्ट नेता वंकी मुकरजी का निधन आज ही के दिन 1961 में हुआ था। भारत की महिला टेनिस खिलाडी सानिया मिरजा का जन्म आज ही के दिन 1986 में हुआ था। आज ही के दिन 1998 में अमेरिकी राष्टपती विल क्लिंटन ने भारत और पाकिस्तान का दोरा रद कर दिया था। 2004 में आज ही के दिन अमेरिकी विदेश मंत्री कोलिन पावेल ने अपने पस से इस्तीफा दे दिया था। आज ही के दिन 2007 में एरियाना 5 रॉकेट ने बिर्टन और पराजियल के दूर संचार उत्ग्रहों को आजद्रीक्ष में इस्थापित किया मतुरा में बिख्यात प्रेम मंदिर का निर्माड करवाने वाले परसिद संच करपालू महराज का निदन आज ही के दिन 2013 में हुआ था आज के इतिहास में इतना ही कल फिर हाजिर होंगे कल के इतिहास के साथ देखते रहिए जनपरवाद नमस्कार